फ्रेंड्स welcome ये रीडिंग है third party and आपके person ke bich में अभी kya chal raha hai। रीडिंग टाइम में से जब भी देखेंगे रेजोनेट करेगी। एंड ये रीडिंग है आपके जोडियक साइन के बेस पर। एंड ये zodiac sign sun moon Venus rising किसी भी तरह से जैसे भी आपसे रेजोनेट होता है, मतलब जिस भी जोडियक साइन से आप बहुत ज़्यादा कनेक्टेड होते हैं उस जोडियक साइन से अपनी रीडिंग देख सकते हैं। सबसे पहले हम रीडिंग करेंगे water sign Cancer Pisces Scorpio. आपके person और third party के बीच में क्या चल रहा है। तो कार्ड बहुत ही बेहतरीन आया है। अगर यही कार्ड आपके और आपके person की रीडिंग में आता है तो समटाइम मैं होपलेस हो जाती हूँ, लेकिन ये third party और आपके person के बीच के संबंधों में आया है। Ten of wands is implying कि उनका कार्मिक साइकिल बहुत जल्दी ओवर होने वाला है। अब ओवर क्यों होने वाला है? Because third party के साथ अब आपके person को बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगता। उनके साथ उन्हें लगता है कि सिर्फ और सिर्फ उनकी ज़िंदगी बेकार हो रही है। Third party ने सारी रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ उन पर डाल दी हैं। Third party अब उन्हें आप बिल्कुल भी पैम्पर नहीं करती, उनकी केयर नहीं करती, उन्हें अच्छा फील नहीं करवाती और उन्हें समझ में आ चुका है कि third party ने उनका मिसयूज़ किया है। Third party ने सारी रिस्पॉन्सिबिलिटीज़, सारा बर्डन, सारा स्ट्रेस उनके कंधों पे डाल दिया है, जिसको ढोते ढोते वो परेशान हो चुके हैं, थक चुके हैं। तो बहुत जल्दी third party और आपके person का कार्मिक साइकिल ओवर होने वाला है और ये person आपके पास वापस आने वाले हैं। नेक्स्ट हमारा है Gemini Libra Aquarius air sign के लिए। आपके लिए है third party एंड आपके person के बीच में क्या चल रहा है। कार्ड है चैरियट का। यहाँ पर भी मुझे कार्ड नंबर वन की तरह नज़र आ रहा है। वन बैठा है और वन खड़ा है और जो रथ है वो रुका हुआ है। That means अब आपके person और third party के बीच में उतनी नहीं बनती जितनी कि पहले बनती थी। अब एक person इस कनेक्शन में आगे नहीं बढ़ना चाहता, जिसकी वजह से उनके बीच में जो भी रिश्ता था वो ऑलमोस्ट रुक सा गया है, थम सा गया है और आगे उस रिश्ते में कोई भी पॉजिटिव चेंज नहीं आ रहा, क्योंकि एक person रुक के बैठ गया है, दूसरा person अभी भी इस रिश्ते को चलाना चाहता है, लेकिन एक person रेडी नहीं है, जिसकी वजह से इनका रिश्ता बहुत जल्दी ओवर हो सकता है एंड आपके person आपकी तरफ आगे बढ़ सकते हैं। नेक्स्ट कार्ड है हमारा Taurus Virgo Capricorn earth sign के लिए। आप लोग, आप लोगों के लिए है the star. The star is implying कि आपके person तो third party पर पूरी तरह से फिदा हैं, उन्हें अपना वेलविशर समझते हैं, उन्हें अपना हमदर्द समझते हैं, उनके पास सब कुछ छोड़ छाड़ के चले गए हैं और उनको बहुत अनकंडीशनली लव करते हैं। लेकिन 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 अब वहाँ पर जाने के बाद क्या हो रहा है कि सिर्फ ये person एफर्ट्स लगा रहे हैं, सिर्फ ये person थिंग्स को बैलेंस करने की कोशिश कर रहे हैं, सिर्फ ये person अपना और third party का दोनों का फ्यूचर बेहतरीन बनाने की कोशिश कर रहे हैं। third party बहुत ही आराम से बैठी है। तो जो एफर्ट्स अब तक आपने इस कनेक्शन की बेहतरीन करने के लिए लगाए थे, वो person आपके third party को खुश करने के लिए, इम्प्रेस करने के लिए, उनके साथ लॉन्ग टर्म कनेक्ट रहने के लिए लगा रहे हैं और लगाते ही जा रहे हैं। और ये आशा रख के बैठे हैं कि फ्यूचर में उन दोनों का एक बहुत अच्छा कनेक्शन होगा एंड उन दोनों के बीच में कोई नहीं आएगा। फ्रेंड्स, जब वन साइडेड एफर्ट्स होते हैं तो वो ज़्यादा टाइम तक वर्क नहीं करते। एंड मैं यहाँ पे देख पा रही हूँ कि कहीं ना कहीं आपके person अब थका हुआ सा फील करने लगे हैं और बहुत जल्दी third party situation आप दोनों के बीच में भी ओवर हो सकती है, क्योंकि सिर्फ वन person एफर्ट लगा रहा है और वन नहीं लगा रहा, जिसकी वजह से ये कनेक्शन ऑब्वियसली ज़्यादा टाइम तक नहीं चलेगा। एंड लास्ट कार्ड है हमारा Aries Leo Sag fire sign के लिए third party situation और आपके person में क्या चल रहा है। तो मैं यहाँ पे देख पा रही हूँ कि उन दोनों के बीच में भी कोई third party situation आ चुकी है, जिसकी वजह से उन दोनों के बीच में काफ़ी झगड़े चल रहे हैं, मन मुटाव चल रहा है। उन्हें लगता है कि वो दोनों एक दूसरे के साथ अब नहीं रह सकते क्योंकि उन्हें एक दूसरे के साथ अच्छा नहीं लगता। यहाँ पे दोनों ही person एक दूसरे के साथ नहीं रहना चाहते, एक दूसरे के साथ कनेक्शन तोड़ देना चाहते हैं। तो होपफुली बहुत जल्दी कनेक्शन टूट जाएगा एंड I don't know कि वो आपके पास वापस आए या नहीं आए, लेकिन एटलीस्ट उन्हें अपने कर्मा की सज़ा मिलती हुई दिखाई दे रही है और डेफिनेटली उन्हें ये रियलाइज़ होता हुआ दिखाई दे रहा है कि उन्होंने क्या खोया है जिसकी वजह से उनके साथ इतना बुरा हुआ है। तो third party एंड उनके बीच में कुछ भी अच्छा नहीं चल रहा, रिश्ता ऑलमोस्ट टूटने की कगार पे है। तो ये थी फ्रेंड्स आप लोगों के लिए reading. Thank you so much for watching. If you like don't forget to thumbs up and share this in your group.